प्रिय शिक्षार्थियों आपका एन आयोस में स्वागत है आज हम पीडियां और गिटियां शीर्शक से व्यंग विधा का एक दिल्चस्प पार्थ पढ़ेंगे और उसे समझने की कोशिस करेंगे शिक्षार्थियों आपने पहले भी यह पार्थ पढ़ा होगा है यह पार्थ व्यंग की विधा में लिखा गया है व्यंग गद्य साहित्य की एक ऐसी विधा है जिसमें व्यंग लेखक सीधे सरल शब्दों में अपनी बात इस पश्टता से कहता है लेकिन पढ़ने के दौरान जब इसका अर्थ बोध हम गरहन करते हैं तो एक दम से चमत्कृत हो जाते हैं व्यंग के माध्यम से लेखक समाज में फैली तमाम तरह की विसंगतियों विडम बनाओं रूढियों कूरीतियों और अंदविश्वासों का ऐसा परदाफास करता है कि पढ़ने और सुनने वाला उसे भीतर तक मैसूस करने लगता है और अपने समाज के प्रती अपने उत्तरदाइत्तों को मैसूस करते हुए जागरूख होने लगता है और साथ ही अपने समाज को भी जागरूख करने का प्रयास करता है शिक्षार्तियों इस पार्ट में लेखक ने साहित्य के शेत्र में सक्रिय युवा और विर्ध पीडियों के बीच के टकराव को व्यंग का सहारा लेते हुए सीधे सरल शब्दों में बेहत दिल्चफ ढंग से अभिवक्त किया है आईए पार्ट शुरू करने से पहले इसके मूल उद्देश्य को एक बार समझ ले शिक्षार्तियों इस पार्ट को पढ़ने के बाद आप व्यंग का अर्थिस्पष्ट कर सकेंगे व्यंग विधा के तत्तों के आधार पे पीडियां और गिट्टियां पार्ट का विशलेशन और विवेचन कर सकेंगे दो पीडियों के बीच चल रहे संघर्ष को बेहत दंग से आप समझा सकेंगे व्यंग की भाशा सैली पर भी आप टिपड़ी कर सकेंगे शिक्षार्थियों यह व्यंग लेक विख्यात व्यंगकार हरसंकर परसाई ने लिखा है हरसंकर परसाई जी का जन्म 12 अगस्त 1922 को मध्य प्रदेश में जिला हो संगावाद के जमनी गाउं में हुआ था नागपुर विश्विद्याले से हिंदी में एमे करने के बाद उन्हें कुछ समय तक नोकरी की लेकिन 1957 से लेखन को ही उन्होंने अपनी आजीविका का मुख्य साधन मना लिया जबलपूर से उन्होंने वसुधा नाम की एक पत्रिका निकाली वसुधा का आप अर्थ जानते हैं प्रिथ्वी होता है इसके अलावा नई दुनिया नई कहानिया और सारिका में वो लगातार स्तंभ लिखते रहे अपनी रचनाओं में रानी नागफनी की कहानी सदाचार का तावीज वैशनों की फिसलन ठिठूरता हुआ गणतंत्र विकलांग स्रद्धा का दौर जैसी उन्होंने रचनाएं दिं और इन शीर्षकों से उनकी पुस्तकें प्रकाशित हुई परसाई जी समकालीन व्यंगकारों में सबसे बड़े सबसे महत्तपून रचनाकार माने जाते हैं उन्होंने समाज में फैली विसंगतियों असमानताओं और विड़म मनाओं का बहुत विनोध पूर्ण वर्णन अपनी रचनाओं में किया है सामाजिक तथाराजनितिक समस्याओं पर भी उनकी कलम खूब चलती है आएए अब हम पीडियां और गिटियां पाठ को ठीक से समझें और जाने कि व्यंग क्या है शिक्षार्थियों व्यंग एक ऐसी विधा है जिसमें किसी कही गई बात का अर्थ कुछ और हो तथा जो किसी विसंगती विसंगती का मतलब होता है कि जो होना तो चाहिए लेकिन जो होना चाहिए वो नहोकर कुछ और हो तो उसको विसंगती कहते हैं और इसी विसंगती पर रचनाकार चोट करता है इसे आने कुदाहरन के तोर पे इस तरह समझ सकते हैं कि जैसे अक्सर कहा जाता है कि था तो वह एक सरकारी कर्मचारी परंतु काम कर रहा था और वह भी मांदारी से इसका अर्थ हुआ कि सामान्यतह सरकारी, अधिकारी और कर्मचारी लोग काम नहीं करते परंतु यदि व्यक्ति इस धाना को तोड़ कर अपना काम कर रहा है तो माना जाता है कि उसकी विपरीद दिशा में कारिशिलता है व्यंग में शब्दों की गहरी मार होती है जो उपर से नीचे तक व्यक्ति को जगजोर कर रख देती है व्यंग में बात करने का अर्थ है विचारों को कुछ इस प्रकार प्रस्तुत करना कि उसका प्रभाव सीधा दिल और दिमाग पर हो साथ में भिन प्रकार की हसी भी आए और हसी ऐसी की चोट पैदा करे और जिस व्यक्ति पर व्यंग किया जा रहा है वह व्यक्ति तिल मिला कर रहे जाए और उस बात पर गहराई से सोचने पर भी मजबूर हो जाए आप अक्सर अकबारों में कार्टून का कोना देखते होंगे उसमें रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ी ना जाने कितनी घटनाओं को परोग शुरूप से प्रस्तुत किया जाता है कार्टून में सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और कई बार स्थानिय विश्वियों पर भी व्यंग किया जाता है घटनाओं पर व्यंग करता है व्यंग कार और उसे हम बहुत सहज और सरल भासा में पढ़के उसके अर्थ को समझते हैं शिक्षार्थियों जिसे हम व्यंग कहते हैं हिंदी में उसके लिए अंग्रेजी में सटायर शब्द का प्रियुक किया जाता है जो मूलता लैटिन भाषा का है इसका अर्थ होता है गड़बर जहला गुजराती भाषा में इसे कटाक्ष और उर्दू में तंज कहा जाता है व्यंग मुक्षतह सत्य को सामने लाने का काम करता है जो सत्य किसी परदे के पीछे छुपा हुआ है जीवन की सच्चाई प्रस्तुत करता है व्यंग सीधे सीधे शब्दों का प्रियोग कर अर्थ में एक चमतकार पैदा कर देता है और जब हमें उस अर्थ का बोध होता है तो हम व्यंग की उस गहराई को अपने हिर्दय तक महसूस करते हैं शिक्षारतियों पीडियां और गिटियां पाठा पहले भी पढ़ चुके हैं और उसका आनंद भी आपको मिला होगा आईए अब हम व्यंग के तक्तों के आधार पे पीडियां और गिटियां पाठ को समझने का प्रयास करें इस पाठ की शुरुवात में लेखक ने व्यंग का आरंभ इस सूचना के साथ किया है कि वयो व्रिद्ध साहित्यकार ठक चुके हैं आईए इस व्यंग को अच्छी तरह एक बार फिर पढ़ें इसकी प्रारंभिक पंक्तियों को लेखक लिखता है ऐसे साहित्यकारों के बारे में जो व्रिद्ध हो चुके हैं जो क्रियाशील अब नहीं रह पा रहे हैं लेकिन वो सहारा लेकर दूसरी चीजों का अभी भी अपने जगा पर जमे हुए हैं तो लेखक बताता है कि वे साहित्यकार जो व्रिद्ध हो चुके हैं वे लाठी टेकते हुए सड़क पर चलते हैं मोटा चश्मा लगा कर शाथ देखते हैं निमोनिया की दवा जेव में रखकर बगीचे में घूमते हैं कान में उचा सुनने का यंत्र लगा कर संगीत की सभाओं में बैठते हैं और भोजन से अधिक मात्रा में पाचक या चूरन खाते हैं आप सोचेंगे कि इस पाठ की आरंभिक पंक्तियों में व्यंग कहा है ऐसे बुढ़े तो रोजी देखने में मिलते हैं जो लाठी टेक कर चलते हैं चश्मा लगाते हैं निमोनिया की दवा खाते हैं और कानों में उचा सुनने वाला यंत्र भी लगाते हैं लेकिन आप अगर ध्यान दें तो देखेंगे कि जिन साहित्तिकारों के बारे में लेखक ने यहां टिपणी की है लेखक ने जिन साहित्तिकारों का चित्रन किया है वे विरिद्ध हैं सरीर से छीन हैं साहित्तिक शेत्र में ऐसे बूढों का उलेख किया है लेखोने इस व्यंग लेख में परसाई जी ने ऐसे व्रिद्ध साहित्तकारों का चित्रन किया है जिन्होंने अपने जीवन में भरपूर सुख और प्रसिद्धी को प्राप्त किया है लेकिन इन सुखों और प्रतिष्ठा को वे छोड़ना नहीं चाहते प्राकृतिक द्रिष्ट से तो वे छीन्ड और कमजोर हो रहे हैं या इस लायक नहीं रहते कि और सुख भोग सके लेकिन मोह न छोड़ पाने के कारण कृत्रिम मतलब बनावटी उपाय करते हैं इस पार्ट में बूढ़े कृत्रिम उपायों के बल पर सड़क पर चलना चाहते हैं चांद की तरफ देखना चाहते हैं बगीचे में घूमना चाहते हैं और संगीत की सभाव में बैठना चाहते हैं इसके अलावा जो सबसे मैदार बात है वो ये कि वावशक्ता सदिक भोजन करना चाहते हैं और उसे पचाने के लिए उससे भी अधिक पाचक रखना चाहते हैं जबकि होना तो ये चाहिए कि इन बूढों को खुशी के साथ सारा मोह, सारा लोव त्याग कर सब कुछ अगली पीड़ी को सौब देना चाहिए जिससे कि उसके विकास का बार्ग प्रशस्त हो सके परंत यहां ऐसा नहीं है इस बात की सूचना इस व्यंग के आरंभिक अंशों में ही हमें मिल जाती है तो शिक्षारतियों आईए इस व्यंग के मूल कथा वस्त को समझते है इस पार्ट के लिखक ने यह बताया है कि एक दिन युवाजन उन वृद्धों के पास गए और उनसे निवेदन किया कि वे बहुत बूढ़े तथा यशश्वी हो चुके हैं अब उन्हें आराम करना चाहिए और आशिरवाद देते रहना चाहिए क्योंकि अब वे पूजनी हो गए हैं वे देवता के तुल्य हो गए हैं और उन्हें ये बताया गया उन वृद्ध साहित्यकारों को वृद्धों को ये बात पसंद आ जाती है परन्त उन्हें आशंकाएं हैं कि उनके यश्श, उनके जण्डों, उनके भोग, उनकी आमदनी तथा उनके प्रतिश्रद्धा का क्या होगा आप समझ रहे होंगे यहां यश्श, जण्डे, भोग, श्रद्धा और आमदनी से भाव यह है कि अब तक वे व्रिद्ध अपने जीवन में जो करते रहे जिस किसी मान्निता या जिस किसी समूह को इस्थापित करते रहे यश्श पा सके उन सब की निरंतर प्रतिष्ठा या प्राप्ति अब कैसे संभा होगी यह चिंता उन व्रिद्ध साइत्यकारों को सता रही है इसका समाधान योकों ने बहुत आसानी से किया है उन्होंने व्रिद्धों को आश्वासन दिया कि उन्हें रोज भोग यानि स्रिष्ट भोजा ना दी दिया जाएगा मंदिर में उनकी आरती उतार कर शरद्धा भाव प्रगट किया जाएगा व्रिद्ध साहित्यकारों की जो आमदनी अपनी पुस्तकों की विक्री से होती थी यानि जिसे हम रोयलिटी कहते हैं वह भी नियमित रूप से उन तक पहुँचा दी जाएगी इस पे व्यंग यह है कि ये बुज़ुर्ग केवल इसी लायक रहे गए हैं कि बैठ कर अगली पीड़ी को आशिरवाद दें और समाज में मूर्त के रूप में बने रहे ये अब जीवन के उस पड़ाव पर पहुँच चुके हैं जिसके बाद सर्जनात मक्ता या कुछ नया करने की संभावना समाप्थ हो जाती है और जीवन निश्क्री हो जाता है इनकी जरूरतें भी अब बहुत अधिक नहीं रह गई हैं इसलिए सहज रूप में जितना मिल सके उतने में ही इने संतोस करना चाहिए बहुत अधिक प्राप्त करने के लालच को छोड़ देना चाहिए देवता शब्द में भी व्यंग है जिस प्रकार देवता राग द्वेश से दूर रहते हैं उसी प्रकार इन बूढों को भी रहना चाहिए लेकिन ये देवता के पद को तो पाना चाहते हैं पर आचरण देवताओं जैसा नहीं करना चाहते इस पार्ट में दिखाये गया है कि एक वयो व्रिद्ध ने बहुत महत्तपून सवाल उठाया उसका कहना था कि हम कर्म के विना कैसे जीवित रहेंगे व्रिद्धों की ये आशंका सभाविक थी इस प्रश्ण पर योकों ने सुझाओ दिया कि आप व्रिद्ध लोग एक दूसरे को अपने विगत जीवन के संस्मरण तो सुनाते ही रहेंगे इन संस्मरणों को हम पुस्तक के रूप में छपवा देंगे और ये आपके कर्मशील होने का प्रमाड भी होगा व्रिद्ध इस बात से सहमत हो जाते हैं और उन्होंने देवता बनना मंजूर कर लिया आगे की कथा में लेखक ने कई व्यंग्यात्मक प्रहार किये हैं जो व्रिद्धों की हटधर्मिता और मोह को हमारे सामने लाती है जैसे आप जानते हैं कि साहित्तकारों की जो पुस्तके होती हैं उन पुस्तकों पर कई बार रॉयल्टी नहीं मिलती है इसके लिए लेखक ने ये कहलवाया है एक युवक से कि हम उन्हें ठीक कर देंगे अब ये शब्द ठीक कर देंगे में गहरा व्यंग है ठीक कर देंगे का सीधा सीधा आर्थ है कि उन्हें हम व्यवस्थित कर देंगे लेकिन इसमें छुपा हुआ व्यंग ये बताता है कि यदि प्रकाशक रायल्टी देने में आना कानी करेंगे तो उन्हें हम सबक सिखा देंगे इस तरह के बहुत सारे प्रियोग इस गंग में लेखक ने किये हैं इस पार्ट के अंतिम भाग में वयोविद्ध साहित्तकारों को देवता बना कर मंदिरों में प्रतिष्ठापित कर दिया गया है देवता बनकर प्रतिष्ठित होने के बाद व्रिद्धों का ध्यान योकों पर जाता है वे उनके बारे में बात करने लगते हैं कि बाहर की दुनिया का आनंद ले रहे ये युवक हमें मंदिर में बंद कर दिये हैं वे सोचते हैं कि बाहर योकों में से कोई नाटक देख रहा होगा कोई पकवान खा रहा होगा सब खुश होंगे, मस्त होंगे यहाँ पर लेखक कहना चाहता है कि वृद्ध जन देवता तो बन गए लेकिन मोह को न छोड़ पाए लोब मन से नहीं निकल पाया इसलिए युवकों के जीवन की खुशी और उत्सा के प्रती उनमें इर्श्या का या जलन का भाव होता है लेकिन इनमें एक ऐसा वृद्ध भी है जो दूसरों की तरह नहीं बलकि समझदार है वह कहता है कि वह युवक है तरुण है खाने खेलने लायक है हम तो इस युग अब रहे नहीं ज्यादा खाएंगे तो हाजमा खराब होगा कुछ काम करेंगे तो सांस फूल जाएगी ये भोक का जीवन अब हमारे लिए नहीं रहा इतना ही काफी है कि ये हमारी बंदना करते हैं यही हमारे लिए ठीक भी है लेकिन दूसरे देवताओं को यह बात बिलकुल पसंद नहीं आई उन्होंने परतिवाद में कहा कि जो हमारा था उस पर योकों ने अधिकार जमा लिया जहां कभी हम थे वहाँ वे हैं हमें केवल मूर्ती बना कर रख दिया गया है रायह सभी देवताओं के मन में अपने अधिकार वापस लेने की लालसा जाग गई वह देवता इनमें शामिल न हुआ और उसने वही किया जो ऐसे मौकों पर अकेले पड़ गया व्यक्ति करता है वह चुपके से वहाँ से उठकर मंदिर के दूसरे हिस्टे में चला गया आपने देखा होगा सभी देवताओं में यही वृद्ध, सही और अच्छा आपको भी लगा होगा वह इसलिए कि लेखक भी चाहता है कि बुजूर्गों को ऐसा ही होना चाहिए उन्हें अपनी इस्थिती और शमता का बोध होना चाहिए दूसरे के प्रती सहान भूति प्रून द्रिष्टी रखनी चाहिए खास तौर पर योकों के प्रती लेखक सभी बुजूर्गों पर व्यंग नहीं करता किवल ऐसे लोगों पर व्यंग करता है जो अपने निरर्थक स्वार्थ के कारां दूसरों का मार्ग अवरुद्ध करके खड़े हो जाते हैं शिक्षार्थियों आपने इस व्यंग का आनन्द लिया आईए इसके अंतिम हिस्चे में देखते हैं कि देवता बने हुए ये बुजूर्ग साहितकार कैसा बेवार अपने उस अगली पीड़ी के साथ करते हैं जो युवा है तो हम देखते हैं कि देवताओं ने सलाह करके जो निशकर्स निकाला वह शाम को युवकों के आने पर जाहिर हो गया जैसे ही युवक थाल में मिठाई सजाकर देवताओं के सामने आए तो देखते हैं कि देवताओं चबूत्रे पकड़े हैं और उन्हों ने युवकों पर पत्थर बरसाने शुरू कर दिये युवकों ने इस पत्थराओं का कारण पूछा तो देवताओं ने कहा कि तुमने हमें उन सबसे रहित कर दिया जो कल तक हमारा था अब युवकों ने स्पष्ट किया कि उन सबसे वंचित रहने का मूल कारण उनकी बढ़ती उम्र ढलती शक्त है हम नहीं और बुजूर्ग साहित्तकारों को ये स्विकार भी करना चाहिए था युवकों ने कहा कि फिर भी हम तुम्हें सम्मान दे रहे हैं और तुम हो कि पत्थर से हमें छोट पहुँचा रहे हो हमें अपमानित कर रहे हो इस पर दियुताओं ने पहले से तयार अपना फैसला सुना दिया कि जिन राहों पर हम चले थे उन पर युवक न चलें जो हमारा भोज्य था वह युवक नहीं खाएंगे और ज्धन्डे भी हमारे ही फैराए जाएंगे युवकों के नहीं आप समझी रहे होंगे कि ज्धन्डे से यहां तात पर उन सिध्धानतों से है जिससे ये व्रिद अब भी चिप्टे हुए हैं उन मतों से है जिससे ये व्रिद अब भी छोड़ना नहीं चाहते नए युक के युवकों ने देवताओं का फैसला मानने से इनकार कर दिया जिस पर क्रोधितों देवताओं ने पत्थर बरसाने सुरू कर दिये और जैसी की उम्मीद थी एक युवक ने आओ देखा न ताओ पीपल के पेड़ पर फैरा रहे देवताओं के ज़ंडों को ही फाड़ कर फेंग दिया दोनों उरसे हमले होने लगे और जब एक राहगीर ने दूसरे से मामला पूछा तो जबाब मिला यह लड़ाई नहीं है बलकि दो पीडियों के बीच कलागत मुल्यों को लेकर बहस हो रही है यह कलागत मुल्य एक ज्यंग्योक्ति है वरसों तक कला को लेकर रश्ट उठते रहे हैं लेकिन उनके निश्चित उत्तर आज भी नहीं ढूट पाए हैं शिक्षारतियों जो कलागत मुल्य होते हैं वो पीडियों के साथ समाज के बदलने के साथ बदलते हैं और इस बदलाव को स्विकार भी करना चाहिए परसाई जी भी उन बहसों पर कटाक्ष करते हैं जो व्यर्थ में केवल विरोध के लिए की जाती है उनसे समाज को हासिल कुछ नहीं हो पाता है तो शिक्षारतियों यह था व्यंग रचना का पूरा कत्थ यह पीडियों के संगहर्ष को उजागर करता है नई पीडि को दाइत्व हीन कहने वाली पुरानी पीडि दरसल नए लोगों पर दाइत्व सौपना ही नहीं चाहती उसे भै रहता है कि कहीं हमारे वर्चस्व को समाप्त करके नई पीडि अपना वर्चस्व न इस्थापित कर ले हम समझ सकते हैं कि पुरानी पीडि की या लालसा और जूठा भै किस प्रकार समाज की युवा पीडि के विकास उसकी स्वतंतरता और सुक समरिद्ध को प्रभावित करती है जिस समाज में ऐसी पुरानी पीडि होगी उस समाज के युवक कुन्ठित आत्न विश्वास विहीन तथा अकेले प्रण से गरस्थ होकर समाज विरोधी होंगे शिक्षार्तियों आएए इस व्यंग विधा के शीर्षक पे कुछ बात करें शीर्षक जैसा कि आप जानते हैं पीडियां और गिट्टियां पीडियां उम्र और अनुभव के भेद को दर्शाती हैं पुरानी पीडि के अंतरगत बुढ़े माता पिता गुरु आते हैं और नई पीडि के अंतरगत युवक उत्र और शिस्य आते हैं हर पीडि की अपनी अलग सोच होती है जो पीडि के बदलने के साथ ही एक नया रूप ग्रहन कर लेती है प्राय पीडि का या क्रम 12 से 16 वर्षों में बदल जाता है इसलिए कि एक छोटा बच्चा इतने वर्षों में युवक बन जाता है गिडियां धेले होते हैं छोटे छोटे पत्थर के टुकडे लेखक न उन्हें आग गिडिया कहा है एक पीडि दूसरे पीडि को गिट्टियां मार रही है पत्थर मार रही है इसका मतलब यह है कि एक पीडि दूसरे पीडि को प्रताडित कर रही है नई पुराने पीडियों में कोई भी अपने को दूसरे से नीचा नहीं देखना चाहता है इसलिए दोनों में संघर्ष चलता है संघर्ष प्राया, विचार, सोच, मत के धरातल पर होता है लेखक ने संकेत से इसे गिट्टियां कहा है अपने विचारों को दूसरों पर लादने के कारण इस रचना का या शिर्षक पीडियां और गिट्टियां बहुत सार्थक और सटीक है चिक्षार्थियों इस पार्थ में भाषा का बहुत ही सरजनात्मक प्रियोग परसाईजी ने किया है पीडियां और गिट्टियां शिर्षक में ही आप उस प्रतिकात्मक्ता को उस सरजनात्मक्ता को देख सकते हैं किसी भी बात को जब हम सीधे सीधे ना कहकर उचित शब्दों मुहावरों का एक चमतकृत प्रियोग करते हैं तब बात में व्यंग पैदा होती है पीडियां और गिट्टियां नामक व्यंग एक और तो बृद्धों को उद्घाटित करता है दूसरी ओर अगली पीडि के तरुण और युवा जो व्यंग द्धों द्वारा जीवन की सुविधाओं और साधनों पर रोक टोक से परेशान है यह उनके मना इस्थिती को उद्घाटित करता है दोनों पीडियों के बीच इस वर्चस को लेकर भीशर संगहर सोता है सिक्षार्तियों व्यंग की भाषा किया विशेस्ता होती है कि देखने में तो शब्द और वाक के सनरचना बिलकुल स्पष्ट और सीधी साधी लगे परंत अर्थ की दिर्ष्टी से वह बहुत गहरी और गंभीर बात की योर संकेत करती है जैसे पाठ के शुरू में ही लेखक ने लिखा है कि साहित्य के वयो व्रिध ठकित हुए वे लाठी टेकते हुए सड़क पर चलते मोटा चश्मा लगा कर चांद देखते नीमोनिया की दवा जेब में रखते बगीचे में घूमते कान में उचा सुनने का यंत्र लगा कर संगीत सभा में बैठते भोजन स्यदिक मात्रा में पाचन का चूरन खाते बार-बार पढ़ने में इन पंक्तियों को आनन्द आता है और इसके पीछे छिपा व्यंग भी हमें समझ में आने लगता है पहला वाक्य बताता है कि आगे लिखी गई बाते साहित के ख्षेत्र में कारिरत वयो वृद्ध और जीवन से ठके व्यक्तियों के लिए लिखी गई है और उसके बाद एक-एक वाक्य व्यंग में लिखा गया है इसी प्रकार बगीचे में घूमना उन्हें इतना पसंद है कि वे ठंड में भी घूमते है परन्त कहीं निमोनिया न हो जाए इस डर से हमेशा दवाईया भी खाते रहते है संगीत सभा में जाना उनके लिए अधिक महत्तपून है चाहे वे उसे यंत्र लगा कर ही क्यों न सुने लेखक ने पूरे पाठ में व्यंगात्मक्षैली का प्रियोग किया है सिक्षार्थियों अब तक आप समझ चुके होंगे कि व्यंगात्मक्षैली किसे कहते हैं व्यंग पूर्ण अंदाज में किसी बात को कहना ही व्यंग आत्मक्षैरी होती है लेखक ने इस्थान इस्थान पर मुहावरों का सटीक प्रयोग करके इस व्यंग को और दिल्चस्प बना दिया है और गहरा बना दिया है जैसे आना कानी करना, ठिक करना, मुचा सुनना, खाने खेलने देना शिक्षार्थियों अब तक हमने पीडियां और गिटियां पाट के संदर्व में बहुत सी बातों पर चर्चा की उसका विशलेशन और विवेशन किया आईए, अब कुछ बातें शब्द शक्तियों के बारे में करते हैं शब्द शक्तियां तीन परकार की होती हैं अभिदा, लक्षणा और विञ्जना जिसे हम विञ्जना कहते हैं, वही शब्द शक्ति व्यंग को पैदा करती है जब किसी बात को सीधे सीधे शब्दों में स्पष्ट रूप से हम कहते हैं तो वह अभिधा कहलाती है क्योंकि उन सीधे सरल शब्दों में प्रचलित अर्थ अभिवेक्त होते हैं जैसे आप कहें कि मैंने चांद देखा, इसका सीधा साधा अर्थ हुआ कि चांद आपने देखा है परंत यदिया कहें कि मैंने सुबह सुबह अपने घर में एक खुबसूरत चांद देखा तो इसका अर्थ अलग होगा, इसका अर्थ होगा कि आपने अपने किसी प्रिय का सुबह सुबह चेहरा देखा है क्योंकि हम सब जानते हैं कि चांद सुबह नहीं और घर में नहीं उगता, आस्मान में और रात में उगता है इस प्रकार इस वाक्य में लक्षणा शब्द शक्ति को हम देख सकते हैं शब्दों कीवा शक्ति जो मुख्य अर्थ से हटकर अर्थ दे और साथ-साथ अन्य अर्थ की कल्पना करनी पड़े तो वही लक्षणा कहलाती है तीसरे प्रकार की शक्ति होती है वेंजना और इससे विशेश प्रकार का अर्थ पैदा होता है यह शब्द शक्ति परिस्थिति के अनुसार अर्थ देती है जैसे किसी सोते वे बच्चे से कहें कि सवेरा हो गया और चिडिया बोलने लगी तो इसका अर्थ उस बच्चे को इस बात की सूचना देना नहीं बलकि यह बताना है कि अब तुम्हारे उठने का समय हो गया है जागने का समय हो गया है विस्तर छोड़ देने का समय हो गया है तो आप समझ सकते हैं कि व्यंजना पैदा करने के लिए व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग रचनाकार अपने रचनाओं में करते हैं और व्यंग के लिए एक आवश्यक शब्द शक्ति मानी जा सकती है शिक्षार्थियों आईए पाठ के अंत में एक बार हम फिर से जाने कि इस पाठ से हमने क्या क्या सीखा इस पाठ पे हमने देखा कि पीढ़िया और गिट्टिया एक व्यंग रचना है जो साहित्तिक शेत्र के वृद्धों और योकों की मानसिक्ता को स्पष्ट करती है व्यंग में शब्दों की गहरी मार होती है जो व्यक्ति को भीतर तक जग जोड देती है व्यंग में विचारों की गहराई होती है जो व्यंग को सोचने पर मजबूर करती है व्यंग को अंग्रेजी में सटायर, गुजराती में कटाक्ष और उर्दू में तंज कहते है व्यंग में मुहावरे और व्यंगयोक्तियों का बहुत महत होता है जो भाषा को अधिक प्रभावशाली और पैना बनाता है पाठ में छोटे छोटे वाक्य, समवधात्मक और व्यंगात्मक शैली में प्रस्तुत किये गए हैं पाठ में दो पीडियों का संघर्ष दिखाया गया है तो सिक्षार्थियों आपने धैरे से पीडियां और गिटियां पाठ को सुना और समझा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद